Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Generator के बारे में। तो Generator को यूज़ कैसे करना रहता है और उसके क्या बेनिफिट रहते हैं, ये सब चीज़ें हम देखेंगे इस वीडियो में। तो Generator जो कि सेम होता है इटरेटर की तरह, तो तो हमने ऑलरेडी ये वीडियो देखा हुआ है इटरेटर एंड इटरेबल के बारे में। तो इस वीडियो में मैं आपको थोड़ा सा वापस से ओवरव्यू बताता हूँ इटरेटर एंड इटरेबल को यूज़ कैसे करते हैं, जो कि एग्जाम्पल को लेकर। तो आप देख सकते हो सबसे पहले इसे यूज़ कैसे करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं इधर एक लिस्ट क्रिएट कर लेता हूँ। तो इधर मैं नम नाम की एक लिस्ट क्रिएट कर लेता हूँ, इसके अंदर कुछ नंबर असाइन करा देता हूँ। ये मैंने नंबर असाइन करा दिए। ये नंबर असाइन कराने के बाद में फिर फॉर एग्जांपल इसे मुझे फॉर लूप के थ्रू प्रिंट करना है। तो ये जो नम नाम की लिस्ट है ये हमारी इटरेबल है। इटरेबल क्यों है अभी मैं आपको दिखा देता हूँ इटरेबल कैसे। तो इधर मैं लिखता हूँ प्रिंट, प्रिंट लिखने के बाद में इधर मैं लिखता हूँ हेल्प, हेल्प और इधर मैं लिखता हूँ नम। तो ये मैंने नम लिखा। अब मैं इसे सेव करता हूँ, रन करता हूँ, तो आपको इधर दिख जाएगा ये जो कि आप देख सकते हो the list object list is a iterable. तो आप देख सकते हो इधर लिख के आ रहा है ये एक इटरेबल है। अब इसको जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं इधर फॉर I इन जो कि हमारे लिस्ट का नाम और लिस्ट का नाम है हमारा नम, उसके बाद में मैं प्रिंट कराता हूँ आई को। अब मैं इसे सेव करता हूँ, रन करता हूँ, तो देख सकते हो जैसे मैंने आ, इसे मैं कमेंट कर देता हूँ जो कि प्रिंट हेल्प को लिया हुआ है। इधर मैं इसे सेव करता हूँ, वापस से रन करता हूँ, तो आप देख सकते हो जैसे मैंने रन किया one two three four five six, तो फॉर लूप चला कैसे और ये वर्क कैसे किया। तो ये देख सकते हो ये जो लिस्ट है ये इटरेबल है, इटरेबल से ये इटरेटर में कन्वर्ट होती है। इटरेटर में कन्वर्ट होने के बाद में फिर ये फॉर लूप चलता है। तो इसको जैसे फॉर लूप ये बैकग्राउंड में चलता कैसे, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ। इधर आई नाम का एक वेरिएबल क्रिएट करता हूँ। तो सबसे पहले हमें लिस्ट को इटरेटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो इधर मैं लिखूंगा इटर और उसके बाद में हमारे लिस्ट का नाम, तो ये मैंने लिस्ट का नाम लिखा। इसके बाद मैं प्रिंट करता हूँ, प्रिंट लिखने के बाद में मैं लिखता हूँ नेक्स्ट, और नेक्स्ट लिखने के बाद मुझे क्या प्रिंट करना, आई प्रिंट करना। तो अब ये सबसे पहला हमारा वन प्रिंट करेगा। अब मैं ऊपर वाले लूप को कमेंट कर देता हूँ। अब मैं इसे सेव करता हूँ और रन करता हूँ। तो अब जैसे तो जैसे मैंने रन किया तो सबसे पहला हमारा वन प्रिंट हो गया। अब इसके बाद मैं प्रिंट लिखता हूँ, वापस से लिखता हूँ नेक्स्ट, नेक्स्ट लिखने के बाद मैं वापस से आई लिखता हूँ, मैं इसे सेव करता हूँ, रन करता हूँ। तो आप देख सकते हो हमारा टू प्रिंट हो गया। और सेम टू सेम मैं प्रिंट लिखता हूँ, वापस से नेक्स्ट लिखता हूँ और नेक्स्ट लिखने के बाद में वापस से मैं आई लिखता हूँ, सेव करता हूँ, रन करता हूँ। तो आप देख सकते हो जैसे मैं रन करूँगा तो आप देख सकते हो थ्री प्रिंट हो गया। तो ये हमारा इटरेटर में जो कि कन्वर्ट कर लिया है। तो इधर आप देख सकते हो सबसे पहली वाली लाइन है जिससे मैं कन्वर्ट कर रहा हूँ, इसे मैं कमेंट कर देता हूँ। अब मैं सेव करता हूँ और इसे वापस से रन करता हूँ। तो आप देख सकते हो हमारा जो कि एरर आ गया, I is not a defined. और इधर आप देख सकते हो जो कि आई को मैंने यूज़ किया ये डिफाइंड नहीं है। फॉर एग्जाम्पल ये चलो डिफाइंड नहीं है, तो इधर आप देख सकते हो ये इसे मैं पूरे को कमेंट करता हूँ, ये पूरे को मैंने कमेंट कर दिया। और इधर जो कि हमने लिस्ट बनाए हुए तो इधर मैं लिखता हूँ नेक्स्ट, नेक्स्ट लिखने के बाद में इधर मैं प्रिंट लिखता हूँ, प्रिंट लिखने के बाद मैं नेक्स्ट लिखता हूँ, नेक्स्ट लिखने के बाद में हमारा जो नंबर, नंबर है हमारा ये नम। अब मैं इसे सेव करता हूँ, रन करता हूँ। तो आप देख सकते हो इधर मैं जैसे रन करूँगा तो आप देख सकते हो list object is not a iterator. तो आप देख सकते हो इधर क्या लिखा है, लिस्ट ऑब्जेक्ट जो कि इटरेटर नहीं है, अभी तक ये इटरेबल है, ये जो हमारा इटरेबल है। तो इसके लिए ये जो कि नेक्स्ट वाला ऑब्जेक्ट को कॉल नहीं कर पा रहे। तो ये डिफरेंट होता है इटरेटर और इटरेबल के बीच में। अब ये इटरेटर क्या होता है, जैसे कि मैप फंक्शन हमने देखा था, हमने काफ़ी सारे फंक्शन देखे थे, वो सब होते हैं हमारे इटरेटर। तो इसका भी मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ, इसे मैं कमेंट कर देता हूँ और ऊपर वाले को जो कि अनकमेंट कर देता हूँ। ये मैंने अनकमेंट कर दिया। ये फॉर लूप इस तरह हमारा वर्क करता है, जो कि हमारी जो भी लिस्ट है, जो हमारी जो भी लिस्ट है वो इटरेबल में होती है, बाद में वो कन्वर्ट होती है इटरेटर में, बाद में फिर हमारा लूप चलता है और वो एक एक प्रिंट होता है। अब जैसे कि हम मैप फंक्शन को यूज़ कर लेते हैं, मैं आपको एक एग्जांपल दिखा देता हूँ। जैसे कि मैप और इधर मैं जो कि लैम्बडा एक्सप्रेशन को यूज़ करूँगा, बाद में फिर ए लिखता हूँ, उसके बाद में फिर मैं इधर कंडीशन लगा देता हूँ ए इंटू टू, और उसके बाद में हमने जो ऊपर लिस्ट ली हुई, जो कि नंबर नाम की मैंने ये लिस्ट ली हुई, तो इसी नंबर को हम यूज़ करेंगे, तो कॉमा लगा के नम लिख देता हूँ। तो ये मैंने लिख दिया। अब मैं इसे प्रिंट कराता हूँ, तो जैसे मैं प्रिंट कराऊंगा तो ये इधर हमारा जो कि आउटपुट नहीं आएगा, ये हमारा बताएगा कि मैप हमारा एक ऑब्जेक्ट है। इसे मैं सेव करता हूँ, ऊपर के कोड को मैं कमेंट कर देता हूँ, ये मैंने कमेंट कर दिया। अब इसे मैं सेव करता हूँ, रन करता हूँ, तो आप देख सकते हो मैप ऑब्जेक्ट एड्रेस देख सकते हो, ये मेमोरी एलोकेशन जो एड्रेस है वो हमें फाइंड करके दे दिया है। तो ये हमारा जो कि इस टाइप से प्रिंट हो गया। अब फॉर एग्जांपल मैं इधर जिस मैप को एक वेरिएबल के अंदर स्टोर करा देता हूँ, ये नंबर नाम का मैंने वेरिएबल के अंदर स्टोर करा दिया। अब मैं इस नंबर के साथ में फॉर लूप लगाऊंगा, फॉर आई इन नंबर, ये मैंने नंबर के साथ में फॉर लूप लगाया। मैं प्रिंट कराता हूँ आई, अब मैं इसे सेव करता हूँ, रन करता हूँ, तो आप देख सकते हो अब हमारा जो भी नंबर है आई के नंबर के अंदर हमारे क्या क्या नंबर थे, one two three four five six six तक थे। उसके साथ में हमने कंडीशन लगाया था ए इंटू टू, तो सबसे पहला वन के साथ टू मल्टीप्लीकेशन हुआ, तो आप देख सकते हो हमारा आउटपुट में टू आया, बाद में फोर आया, बाद में सिक्स आया, तो इस तरह हमारे ये प्रिंट हो गए। अब फॉर एग्जाम्पल मैं ये कॉपी करता हूँ और इसके बाद में फिर मैं वापस से पेस्ट करता हूँ। पेस्ट करने के बाद में आप देख सकते हो इधर मैं जो कि है ना लिख देता हूँ जे, और इधर मैं जो कि लिख देता हूँ वापस से जे। अब मैं सेव करता हूँ, रन करता हूँ, तो आपको लगता रहेगा ये फॉर लूप दो बार प्रिंट हो जाएगा, पर ये फॉर लूप दो बार प्रिंट नहीं होएगा, ये फॉर लूप हमारा एक ही बार प्रिंट होएगा। तो इसमें हो रहा क्या है, तो ये हमारा इटरेटर है। तो सबसे पहले मैंने ऊपर ही आपको बताया Generator आर इटरेटर, मतलब Generator इटरेटर की तरह वर्क करते हैं। तो इस, इसका बेनिफिट क्या होता है Generator का, जैसे कि आपने कोई लिस्ट क्रिएट की है, अब ये मैंने लिस्ट क्रिएट की हुई है, इसके साथ में मैं फॉर लूप लगा रहा हूँ, इसे मैं अनकमेंट करता हूँ, ये मैंने अनकमेंट किया, और सेम टू सेम मैं इधर भी फॉर जे इन नम के साथ में मैं वापस से फॉर लूप लगाता हूँ और इधर मैं प्रिंट कराता हूँ जे। अब मैं इसे सेव करता हूँ, रन करता हूँ, तो जैसे मैं इसे रन करूँगा और नीचे वाले को मैं कमेंट कर देता हूँ, ये मैंने इसे कमेंट कर दिया और अब मैं इसे सेव करता हूँ, रन करता हूँ, तो आप देख सकते हो ये हमारा जो फॉर लूप है वन से लेके सिक्स तक, मैं इसे थोड़ा ऊपर कर लेता हूँ, तो देख सकते हो मैंने वन से लेके सिक्स तक नंबर क्रिएट किया और दो बार फॉर लूप को रन किया, तो इधर हमारा दो बार रन हो रहा है, तो जिसमें क्या हो रहा है हमारा मेमोरी स्टोरेज ज़्यादा बार यूज हो रहा है, तो एक ही चीज़ हमारा दो बार प्रिंट हो रहा था। इस चीज़ को जो कि कम करने के लिए, मतलब किसी चीज़ को आपको प्रिंट कराना वो एक ही बार यूज़ करना, एक ही बार जनरेट करना, बाद में वो मेमोरी से डिलीट हो जाए, तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं Generator को। तो Generator में ये बेनिफिट मिलता है। अब मैं ऊपर वाले को कमेंट कर देता हूँ इसको, और यही वाले लिस्ट को हम यूज़ करेंगे नम नाम के। तो इधर आप देख सकते हो इधर जो कि मैं इसे दो बार प्रिंट करा था, पर हमारा एक ही बार प्रिंट हो रहा था, जो कि मतलब एक ही बार हमारा आउटपुट आ रहा था। तो ये बेनिफिट आपको मिल जाता है जो कि Generator के अंदर। अब Generator का यूज़ कैसे करते हैं? आप नहीं समझ पा रहे तो मैं आपको और भी बेहतर तरीके से समझाता हूँ। जैसे कि ये एल नाम की लिस्ट क्रिएट की हुई है, तो ये लिस्ट है और इसके अंदर ये नंबर है, ये नंबर स्टोर किए हुए। तो ये नंबर जो जब भी हम इसे प्रिंट कराएंगे हमारे मेमोरी के अंदर स्टोर हो जाएगा। तो ये हमारा किस तरह मेमोरी के अंदर स्टोर होगा, तो ये मेमोरी और ये पूरी सीक्वेंस लिस्ट की जो कि हमारी जो स्टोर हो जाएगी। पर यही चीज़ Generator के साथ में करेंगे तो Generator हमारा इस टाइप से स्टोर करेगा मेमोरी, बाद में फिर ये हमारी पूरी सीक्वेंस नहीं स्टोर करेगा, ये हमारे वन को स्टोर करेगा, बाद में टू को स्टोर करेगा, थ्री को स्टोर करेगा। जब हम इसे रन करेंगे हमें टू चाहिए तो टू ही आएगा, वन जो कि डिलीट हो जाएगा, थ्री चाहिए तो थ्री आएगा जो कि टू और वन जो कि डिलीट हो जाएगा। मतलब एक ही एड्रेस पे स्टोर होएगा, मतलब एक ही, मतलब फॉर एग्जांपल हमारा जो कि टेन नंबर है और ये समझ लीजिए टेन के बी का स्टोरेज ले रहा है, फॉर एग्जांपल बता रहा हूँ इतना स्टोरेज नहीं लेता तो टेन के बी का स्टोरेज ले रहा है। पर इधर आप ये यही चीज़ Generator में यूज़ करेंगे जो कि हमारे ये टेन नंबर है तो हमारे टेन के बी का स्टोरेज नहीं लेगा, एक नंबर पे एक के बी का स्टोरेज चाहिए तो वो एक के बी का स्टोरेज लेगा। जब हम इसे रन करेंगे, जनरेट करेंगे, तब हमारा जो कि वो नम, वो स्टोरेज की जगह पर जो नंबर हमें चाहिए, जैसे नाइन चाहिए नाइन दे देगा, सिक्स चाहिए सिक्स दे देगा, फाइव चाहिए फाइव दे देगा। तो ये इसका ये बेनिफिट मिलता है Generator और लिस्ट का। तो इससे हमारा मेमोरी मतलब कम यूज होता है। कभी भी आप बड़े बड़े सॉफ्टवेयर वगैरह क्रिएट करोगे, जैसे आप देखते हो तो आप कोई भी सॉफ्टवेयर रन करते हो तो वो बैकग्राउंड में मेमोरी कंज्यूम करता है, तो जिससे कम से कम मेमोरी कंज्यूम करे और सॉफ्टवेयर स्मूथली वर्क करे, तो इसके लिए ये Generator वगैरह क्रिएट करते हैं, ऐसे लॉजिक यूज़ करते हैं जिससे हमारा सॉफ्टवेयर भी स्मूथली वर्क करे और मेमोरी भी ज़्यादा कंज्यूम ना हो और जो भी यूज़र यूज़ कर रहा है वो बहुत ईजी तरीके से यूज़ कर पाए वो सॉफ्टवेयर को, वो कुछ भी प्रॉब्लम ना हो। तो इस तरह Generator यूज़ करते हैं। अब हम कुछ एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे कि Generator का एक मैं आपको एग्जाम्पल दिखा देता हूँ। तो ये ऊपर के कोड को मैं कमेंट कर देता हूँ, ये तो मैंने मैप का यूज़ करके एग्जांपल दिखाया। अब Generator को यूज़ कैसे करते हैं वो मेन मैं आपको एग्जांपल दिखा देता हूँ। तो इधर मैं एक फंक्शन क्रिएट करता हूँ डिफाइन, बाद में फिर मैं नम्स नाम का फंक्शन क्रिएट करता हूँ। इधर मैं जो कि ए डाल देता हूँ, जो कि हम एक ही पैरामीटर पास करेंगे। तो ये बहुत ही नॉर्मल फंक्शन है। और इधर हम रेंज प्रिंट करेंगे वन से लेकर टेन तक। तो फॉर I in range, बाद में फिर वन से लेके हमारा जो कि एन नंबर, तो मतलब एन प्लस वन, तो सबसे पहला स्टार्टिंग का इंक्लूड रहता है और लास्ट का एक्सक्लूड रहता है, जो कि ऑलरेडी मैंने फॉर लूप्स के वीडियो में बताया हुआ, आपने नहीं देखे तो वो सब वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और इधर मैं प्रिंट करता हूँ आई को, तो आप देख सकते हो ये मैंने प्रिंट किया आई को, और इधर मैं इस फंक्शन को कॉल करता हूँ, तो इधर मैं लिखता हूँ प्रिंट और हमारा नम जो कि फंक्शन का नाम है, और इसके अंदर मैं वैल्यू पास कर देता हूँ टेन। अब मैं इसे सेव करता हूँ, रन करता हूँ, तो आप देख सकते हो हमारा वन से लेकर टेन तक नंबर पास हो जाएगा। सॉरी, इधर मैंने एन ले लिया, इधर हमें ए लेना चाहिए, ये देख सकते हो मैंने ए ले लिया। अब मैं इसे सेव करता हूँ, रन करता हूँ, तो आप देख सकते हो हमारा वन से लेकर टेन तक नंबर पा, तो ये हमारा आप देख सकते हो वन से लेकर टेन तक नंबर प्रिंट हो गया। तो ये आप देख सकते हो ये टोटल, तो ये हमारा जो मेमोरी में स्टोर हुआ है वो हमारा ज़्यादा मेमोरी कंज्यूम किया हुआ है, जो आप देख सकते हो नॉर्मल तरीका यूज़ किया है। अब यही चीज़ आपको Generator के थ्रू यूज करना है तो वो कैसे कर सकते हो, तो इधर आपको लिखना है प्रिंट की जगह पर यील्ड, तो आप देख सकते हो मैंने यील्ड लिखा। अब मैं इसे सेव करता हूँ और रन करता हूँ, तो आप देख सकते हो ये हमारा सक्सेसफुली रन हुआ। इधर आप देख सकते हो Generator लिख के आ गया, मतलब ये हमारा Generator है। अब इसे हम प्रिंट कैसे कराएंगे, ये तो हो गया। जब आपको कोई प्रोग्राम में एक टाइम यूज़ करना है, जनरेट करके एक टाइम यूजर को बताना, तब हम Generator यूज़ करते हैं। अब इसे प्रिंट कराना बहुत ही सिंपल है। इधर हम डायरेक्ट लगाएंगे फॉर I इन, आप देख सकते हो ये जो कि फंक्शन को मैं कॉल कर रहा हूँ, इधर आप इसे हटा देता हूँ, इधर मैं लगा देता हूँ कॉलम कॉलम लगा प्रिंट, और उसके बाद मैं आई लिख देता हूँ। अब मैं सेव करता हूँ और रन करता हूँ, सॉरी इधर मैंने एक पैरेंथेसिस हटा दिया था। अब मैं सेव करता हूँ, रन करता हूँ। तो आप देख सकते हो जैसे मैं रन कर रहा हूँ तो वन से लेकर टेन तक, तो ये देख सकते हो वन से लेकर टेन तक हमारा सेम आउटपुट आ रहा है, पर ये जो हमारा मेमोरी, ये जो हमारे स्टोरेज की स्पेस लिया वो बहुत ही कम स्पेस लिया। तो और और यही लूप को मैं वापस से यूज़ करता हूँ, फॉर आई इन, आप देख सकते हो ये नम, और ये नम के बाद में फिर मैं इधर जो कि पास करता हूँ हमारा नंबर, ये टेन तक मैंने नंबर पास कर दिया। ये पास करने के बाद में फिर मैं प्रिंट कराता हूँ आई को, मैं दोनों का नाम चेंज कर देता हूँ जे को, अब ये जे, अब आपको मैं समझा देता हूँ, बाद में फिर मैं इसे रन करता हूँ। तो आप देख सकते हो जैसे कि मैंने इधर जो कि हमारा Generator को यूज़ किया, तो Generator को यूज़ करने के लिए हम लिखते हैं इधर एल, एल लिखने के बाद में आप देख सकते हो ये वाला लूप चलेगा, ये लूप चलेगा सबसे पहले one two three four five six seven eight nine ten, ये प्रिंट होएगा। वन से लेकर टेन तक हमारा ये प्रिंट हो जाएगा सक्सेसफुली। बाद में प्रिंट होने के बाद में वो डिलीट हो जाएगा मेमोरी से, मतलब स्पेस को यूज़ नहीं करेगा, वो डिलीट हो जाएगा। डिलीट होने के बाद में फिर वापस से फॉर लूप चलेगा, वापस से फिर one two three four five six seven eight nine ten ये प्रिंट होएगा। जैसे कि मैंने आपको ऊपर बताया था, ये हम जो कि लिस्ट को नॉर्मल तरीके से प्रिंट कराते हैं, हमारा दो बार प्रिंट हो रहा था, one two three four five six seven जो भी ये नंबर है ये दो बार हमारा प्रिंट हो रहा था। पर इधर हमारा ये दो बार प्रिंट नहीं होएगा, इधर हमारा जो कि एक ही बार प्रिंट होएगा। अब मैं इसे रन करके भी आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो अब मैंने फॉर लूप लगाया, अब मैं इसे प्रिंट करता हूँ। तो जैसे मैं प्रिंट करूँगा ये हमारा वन से लेके टेन तक नंबर प्रिंट हो जाएगा। तो आप देख सकते हो वन से लेके टेन तक प्रिंट हो गया। जब मैं प्रिंट नंबर जो कि फंक्शन को कॉल कर रहा था तब हमारा ये Generator आउटपुट आ रहा था। तो आप देख सकते हो इस टाइप का आउटपुट आता है, Generator ऑब्जेक्ट नाम एट ये एड्रेस पे है। तो आप देख सकते हो इसे मैं अब एक वेरिएबल के अंदर स्टोर करा देता हूँ। ये मैं इधर लिख देता हूँ नंबर्स, और ये मैंने इसे वेरिएबल के अंदर इसे स्टोर करा दिया है। अब मैं इसे सेव करता हूँ और रन करता हूँ। तो इधर मैं आपको एक और चीज़ दिखा देता हूँ। जैसे आप देख सकते हो ये हमारा सक्सेसफुली रन हो गया, और इधर मैं इसे प्रिंट करता हूँ और ये नंबर को प्रिंट करता हूँ, मैं इसे सेव करता हूँ, रन करता हूँ। तो आप देखते हो जैसे मैं रन करूँगा तो आप देखते हो वो सेम टू सेम वही आउटपुट आएगा। पर इसे हम वन से लेकर टेन तक कैसे प्रिंट करा पाओगे? जब हम इधर प्रिंट लिख रहे थे डायरेक्ट तो वन से लेकर टेन तक प्रिंट हो रहा था। तो अब मैं इधर लिखता हूँ for loop for I in, आप देख सकते हो नंबर, नंबर, उसके बाद में मैं प्रिंट यूज़ करता हूँ और इधर आई लिखता हूँ। अब मैं इसे सेव करता हूँ, रन करता हूँ। तो इसका चेंजेस क्या होगा, तो आप देख सकते हो वन से लेकर टेन तक हमारा सक्सेसफुली प्रिंट हो गया। ये हमारा Generator, इस Generator को हमने इस वेरिएबल के अंदर स्टोर करा दिया, तो ये हमारा वन से लेकर टेन तक प्रिंट हो गया। और फॉर एग्जाम्पल अब मैं इसको वापस से प्रिंट करता हूँ, इधर लिखता हूँ, अब मैं फॉर लूप वापस से यूज़ करता हूँ, फॉर जे इन नंबर्स, और उसके बाद में फिर मैं प्रिंट करता हूँ जे को। तो देख सकते हो मैंने प्रिंट किया जे को। तो इधर आप देख सकते हो जैसे कि ये सबसे पहला वन प्रिंट हुआ, टू प्रिंट हुआ, थ्री प्रिंट हुआ, तो ये हमारा आउटपुट में आया था। तो आप देख सकते हो इधर one two three four five six तो टेन तक ये हमारा प्रिंट हुआ। तो Generator हमारा क्या करता है, जो प्रिंट कराता है, प्रिंट कराने के बाद में जो पीछे का रहता है उसे डिलीट कर देता है। तो इधर मैं इसे वापस से रन करूंगा तो ये हमारा दो बार लूप नहीं चलेगी, ये सिर्फ हमारा एक ही बार प्रिंट होएगा। तो जैसे सबसे पहला हमारा ये प्रिंट होएगा one two three four five six seven eight nine ten, बाद में वो डिलीट कर देगा। डिलीट क्यों करेगा, देखिएगा आगे भी लूप है तो ये लूप चलेगी, बाद में फिर हमारा one two three four five six seven eight nine ten ये प्रिंट होगा। तो ये हमारा दो बार प्रिंट नहीं होगा, सिर्फ एक ही बार प्रिंट होगा। जैसे मैं आपको ऊपर बता रहा था लिस्ट को यूज़ कर रहे थे दो बार फॉर लूप यूज़ कर रहे थे तो हमारा मेमोरी का स्टोरेज ज़्यादा ले रहा था।
एज कंपेयर टू आप Generator यूज़ करेंगे तो ये हमारा मेमोरी का स्टोरेज कम लेगा और जब यूजेज रहेगा, जब जरूरत रहेगी तब इसे प्रिंट कर देगा और पीछे का डिलीट कर देगा। अब मैं इसे सेव करता हूँ, रन करके आपको दिखाता हूँ। जैसे मैं रन करूँगा तो आप देख सकते हो हमारा one two three four five six seven eight nine ten, तो ये हमारा एक ही बार प्रिंट हुआ, दो बार प्रिंट नहीं हुआ। तो आप देख सकते हो मैंने दो बार फॉर लूप लगाया हुआ। तो ये Generator का बेनिफिट आपको मिलता है एज कंपेयर टू नॉर्मली आप लिस्ट के साथ में लूप यूज करते हो। तो ये Generator हमारा इटरेटर होता है, जो कि मैंने स्टार्टिंग में ही आपको वीडियो में बताया। तो जितना मैंने वीडियो में बताया था इतनी चीज़ें आप प्रैक्टिस कीजिए तो आपको बेहतर तरीके से समझ में आएगा। और भी चीज़ देखिएगा हम नेक्स्ट वीडियो में, तो नेक्स्ट वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और बेसिक से लेकर Advance Python playlist के लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। ऐसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को Subscribe कर दीजिए, नीचे बेल आइकन तो उस पर भी क्लिक कर दीजिए, तो जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो thank you so much for watching this video.